Hello everyone. Today we are going to read the poem of class 7th, An Earthquake. Earthquake का मतलब होता है भूचाल। आओ अब हम इस कविता को पढ़ते हैं। An earthquake. As I lay wide awake, my beds begin to shake. जैसे मैं बेड पे लेटी हुई थी तभी मेरा बिस्तर हिलने लग गया। Was my fear real or fake? The trembling fan confirmed the quake. मुझे ये भी नहीं पता था कि मेरा डर सच्चा है या झूठा, पर कांपते हुए पंखे ने ये पक्का कर दिया कि हाँ, भूचाल तो आया है। The houses came crashing down. Oh my God, cried the whole town. घर टूटने लग गए। Oh my God, पूरा टाउन चिल्लाया। A moment ago, the town stood tall, now fragmented on the ground it crawls. कुछ देर पहले पूरा टाउन सही सलामत खड़ा था, पर अब ये टुकड़े टुकड़े में हो चुका है ज़मीन पर। Turned to rubble, changed into debris, houses, roads, parks and trees. घर, सड़कें, पार्क और पेड़ पौधे अब खंडहर में बदल चुके हैं। Everywhere everything is found, kissing and talking to the ground. हर जगह हर चीज़ ऐसे दिखाई दे रही थी कि वो ज़मीन से बातें कर रही हो। People out of their cozy homes, some of which have now become tombs. लोग अपने आरामदायक घरों से बाहर निकल आए और कुछ तो ऐसे थे जो अब कब्र बन गए थे। टोम्स का मतलब होता है दोस्तों कब्र। ये पोम वंदना लन्याल के द्वारा लिखी गई है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये पोम समझ आई होगी। आप भी इसे ज़रूर पढ़िएगा। Thank you and learn happily.